Hello everyone, I hope you all are doing well. तो अभी हम लोग देखने वाले हैं 26 नवंबर के फ़र्स्ट Shift के Commerce के क्वेश्चन को। जितने भी क्वेश्चन हमें याद रहे आज के एग्ज़ाम में, आज मैं उन्हें बता रहा हूँ। ज़्यादातर क्वेश्चन जो थे इसमें कंसेप्चुअल बेस थे और थ्योरी के क्वेश्चन थे, जैसे कि HRM, business management, marketing management, तो इसलिए उनका क्वेश्चन ज़्यादा याद नहीं रहा। और जहाँ से क्वेश्चन आए हुए थे जो कि याद रहने लायक थे, वो अब मैं यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। देखिए, जैसे कि अकाउंट्स से एक क्वेश्चन आया था सेक्रीफाइसिंग रेशियो, जिसमें बताया था कि तीन पार्टनर है ए बी सी, जिसका रेशियो दिया हुआ था। एक नया पार्टनर इंटर करता है जिसमें सी सेक्रीफाइस नहीं करेगा, ए बी करेगा, और उसका न्यू रेशियो करके ऐसे पूछा हुआ था क्वेश्चन। उसके बाद एक क्वेश्चन आया हुआ था सेक्शन एट्टी जी जी सी, ये डोनेशन का कौन सा सेक्शन है, उसमें चार ऑप्शंस दिए हुए थे, उसमें बताना था। उसके बाद एक क्वेश्चन आया हुआ था, उसमें एग्रीकल्चर इनकम था और भी तीन चीज़ें थे और उनके सेक्शन दिया हुआ था, तो उन सेक्शन से उसे मैच करना था। और वो जो थियोरेटिकल क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आए हुए थे ना, वो सीक्वेंस और स्टेप बेस्ड क्वेश्चन थे कि उसमें स्टेप का बताना था, पहला स्टेप कौन है, दूसरा स्टेप कौन है, तीसरा कौन है, या फिर सीक्वेंस में सजाना था उसे। तो ऐसा क्वेश्चन बहुत आए हुए थे। उसके बाद कंपटीशन एक्ट से क्वेश्चन आए हुए थे, उनके बारे में कुछ बातें लिखी हुई थी, उसमें बताना था उससे रिलेटेड कौन से सही है और कौन से गलत है। I T R one के बारे में पूछा गया था क्वेश्चन। I T R one के बारे में ये नहीं पूछा गया था उसका दूसरा नाम क्या है, बल्कि पूछा गया था इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती है। उसके बाद स्टैटिस्टिक्स से एक क्वेश्चन देखने को मिला, बी वाई एक्स और बी एक्स वाई, जिसमें कि उसके वैल्यू को मल्टीप्लाई कर दिया गया था जो निकला। उसके बाद पूछा जा रहा था इसका आंसर क्या आएगा। एक क्वेश्चन आया हुआ था GATT W T O M I M F और इसका ईयर दिया हुआ था, उसका मैचिंग का क्वेश्चन आया हुआ था। U N C T A D twenty twenty reporting से क्वेश्चन आया हुआ था। फिर बेलर बेली जो होता है बेलमेंट वाला, बेलमेंट का आ, बता दिया था कि चार ऑप्शन दिया हुआ था, उसमें पूछ रहा था कि बेलर के बारे में, बेलमेंट के बारे में क्या सही है, तो और उसमें ए बी सी डी करके दिया हुआ था और उसमें से जो आंसर होता ए बी सी बी सी, तो इस टाइप से क्वेश्चन आया हुआ था। उसके बाद एफ डी आई इनफ्लो पूछा था कि कौन-कौन से कंट्री का किस तरह है, सीक्वेंस में सजाना होता इस चीज़ को, ठीक है, तो इस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ था। एक्स वाई बूमर जनरेशन से क्वेश्चन आया हुआ था, मार्केट सेगमेंटेशन मार्केटिंग का क्वेश्चन था। और एफ टेस्ट टी टेस्ट से क्वेश्चन आया हुआ था कि नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट कौन-कौन से है, और ऑप्शन में था ये चीज़ एफ टेस्ट टी टेस्ट और भी तीन चार चीज़ें थे उसमें।
और जो आरसी आया हुआ था वो जीडीपी से रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ था, जिसमें बैंक, एफडीआई, जीडीपी से वगैरह वगैरह से था। ये सही था, ज़्यादा मॉडरेट ना हार्ड बोल सकते हैं इसे। और एक आरसी आया हुआ था बैंक लोन, एनपीए, कोविड से रिलेटेड, कोविड के टाइम में जो है सिचुएशन ख़राब हो जाती है तो उसमें लोन कितनी देनी चाहिए, किस तरह से देनी चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये दो आरसी आए हुए थे, दोनों आरसी ठीक ठाक थे, इजी भी नहीं बोल सकते, हार्ड भी नहीं, मॉडरेट लेवल या मॉडरेट से थोड़ा नीचे रख सकते हैं। उसके बाद हाँ, लेकिन जितने भी आरसी थे वो डायरेक्ट नहीं थे, ये बातें पर ध्यान देंगे, डायरेक्ट आरसी नहीं थे। उसके बाद प्राइस सेंसिटिविटी से क्वेश्चन आया हुआ था, फिर इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आया हुआ था कि नॉर्मल गुड्स, इंफीरियर गुड्स, इस और भी दो ऐसे थे गुड्स जिसको मैच करने, मैच करना था। फिर एनबीएफसी बैंक, इनके बारे में बता रखे थे कुछ लाइन, जैसे कॉमर्शियल बैंक है, कॉमर्शियल बैंक और उसका आ, कुछ उसका गुण कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखा था, और एनबीएफसी का दे रखा था और बोल रहा था इसको मैच करना है, तो मैच द फॉलोइंग का ये क्वेश्चन आया हुआ था। तो हमें फ़िलहाल अभी इतने ही क्वेश्चन याद थे और मैंने इतना क्वेश्चन का एनालिसिस कर दिया है, बता दिया है। और भी क्वेश्चन अगर याद आते हैं तो उन्हें भी बता देंगे। Thank you so much for watching, bye bye.